दोस्तों, इस वीडियो के अंदर हम लोग बात करने वाले हैं ब्रांडेड pre-built PC के बारे में। जो लोग ऑफिशियल वर्क के लिए लेना चाहते हैं, एक ऐसा पीसी जो ब्रांडेड हो, उन्हें बिल्ड नहीं कराना है, ऑलरेडी ब्रांडेड कंपनी से ही बिल्ड होकर के आए, किसी भी प्रकार की उनको टेंशन नहीं लेना है, सारी चीज़ें उसके साथ में मिले, बिल्कुल कोई टेंशन ना हो। ऐसा अगर pre-built PC चाहिए, पहले से बिल्ड किया हुआ पीसी चाहिए, तो ये वीडियो बिल्कुल आपके लिए है, जिस पे आप ऑफिशियल वर्क कर सकते हैं। आप स्टूडेंट हैं, डेस्कटॉप ही चाहिए, आपके लिए परफेक्ट रहने वाला है, किसी भी प्रकार का काम कर सकते हैं। बस चूंकि ये नॉर्मल यूजेस के लिए है, है तो ठीक ठाक, लेकिन नॉर्मल यूजेस के लिए है। इसके अंदर हैवी ग्राफिक कार्ड जो है आप अपग्रेड नहीं कर पाएंगे, ये थोड़ी प्रॉब्लम है, क्योंकि इसका कैबिनेट ये स्मॉल फॉर्म फैक्टर के अंदर ये आता है। ये बहुत बड़ी बॉडी नहीं होती है, बहुत ही खूबसूरत होता है, आपके टेबल पे रखा हुआ बहुत ही प्यारा लगेगा, लेकिन आप इसके अंदर अपग्रेडेशन बड़े-बड़े नहीं कर सकते। इसीलिए जिनको नॉर्मल यूज है वही इसको बाय करें। क्या-क्या फीचर हैं उन सब के बारे में हम लोग बात करेंगे। बजट के हिसाब से ये बहुत अच्छे pre-built PC हो सकते हैं। कौन-कौन से मॉडल हैं बस समझने के लिए वीडियो साथ अंत तक बने रहें। वीडियो पसंद आती है वीडियो को लाइक करें, अपने मित्रों के साथ शेयर भी करते रहें। तो सबसे पहले हम लोग बात करते हैं पहले मॉडल की, वो है एचपी का। एचपी का स्लिम टावर ये मॉडल है जो कि बहुत ही स्लिम है, टेबल पे रखा हुआ बहुत ही प्यारा लगता है। ये ट्वेल्थ जनरेशन के साथ में I three twelfth generation, I three twelve one hundred के साथ में ये आने वाला है। यानी कि इसके अंदर जो आई जी पी वाला जो है वो प्रोसेसर इसके अंदर लगा हुआ है। आठ जीबी का रैम है, पाँच सौ बारह जीबी की एस एस डी है। नॉर्मल वर्क के लिए इससे ज्यादा की जरूरत भी नहीं है। वायर्ड कीबोर्ड एंड माउस इसके साथ में आपको मिलता है, बिल्कुल भी दिक्कत नहीं है। इसके अंदर जो इंटीग्रेटेड ग्राफिक है वो यूएचडी 730 आता है इंटेल की तरफ से, जो कि बहुत अच्छा ग्राफिक है, जो कि नॉर्मल यूजेस के लिए बिल्कुल भी कैपेबल है। विंडोज 11 के साथ में ये आएगा, एमएस ऑफिस 2021 के साथ में ये आता है, डार्क ब्लैक कलर में ये आता है, बहुत ही शानदार पीसी लगता है देखने में। थ्री ईयर की वारंटी के साथ में ये आता है। बाकी प्रोसेसर की बात करें तो 4.3 गीगाहर्ट्ज तक ये जाता है टर्बो बूस्ट के अंदर, जो कि बहुत अच्छा काम करता है। और बाकी 4 कोर 8 थ्रेड्स का जो है प्रोसेसर है, इसीलिए मल्टीटास्किंग में भी आराम से ये जो है काम कर जाता है। आठ जीबी का उनतीस तैंतीस मेगाहर्ट्ज वाली जो है एक ही रैम लगी हुई है, जो कि आप इसको बढ़ा पाएंगे, बत्तीस जीबी तक बढ़ा सकते हैं। अगर आठ जीबी की एक और लगा देंगे तो सोलह जीबी हो जाएगा, जिससे एक और अच्छा जो है ये काम करने लगेगा। पांच सौ बारह जीबी की M dot two S S D के साथ में आता है ये। बाकी दो इसके अंदर M dot two S S D लगा सकते हैं, एक लगी हुई आई है, चाहे तो एक और उसके अंदर बढ़ा पाएंगे। और एक्स सिक्सटीन के साथ में ये आता है, पीसीआई एक्स सिक्सटीन इसके अंदर है, लेकिन उसके अंदर जो ग्राफिक कार्ड होते हैं जो फुल साइज के आते हैं वो आप नहीं लगा सकते हैं। जो लो प्रोफाइल वाले जो आते हैं ग्राफिक कार्ड उसको उसके अंदर जो है लगा सकते हैं, लेकिन बड़े वाले ग्राफिक के साथ में जो आप इसको अपग्रेड नहीं कर पाएंगे। पीसीआई एक्स वन भी होता है, उसके लिए कोई भी ग्राफिक कार्ड यूएसबी वगैरह अगर आप बढ़ाना चाहते हैं तो बढ़ा सकते हैं। ऑपरेटिंग सिस्टम विंडोज 11 के साथ में आएगा, एमएस ऑफिस स्टूडेंट वर्जन 2021 के साथ में ये आएगा। बाकी वाईफाई 6 और ब्लूटूथ 5 के साथ में ये आने वाला है। पोर्ट्स की बात करें तो चार इसके अंदर यूएसबी टाइप ए 5 जीबीपीएस वाला लगेगा, इसके अंदर मिलेगा आपको। साथ में हेडफोन और माइक्रोफोन के लिए कॉम्बो जैक मिलता है, चार यूएसबी 2.0 टाइप ए मिलता है बैक साइड के अंदर, और एक जो है ऑडियो इन ऑडियो आउट के लिए मिलता है, आर जे फोर्टी फाइव इसके अंदर आपको मिलता है। इस तरीके से इसके अंदर जो है आपको सारे पोर्ट्स देखने को मिल जाते हैं, जो कि आज के डेट में यूज के लिए बहुत अच्छे हैं। आप इसको बिल्कुल भी बाय कर सकते हैं। अगर इस स्पेसिफिकेशंस के साथ में अगर हम प्राइस की बात करें तो इसका जो प्राइस है वो पैंतीस हजार नौ सौ नब्बे रुपये फिलहाल आ रहा है, जो कि प्राइसेस वाइज अगर देखें तो ठीक है, वो अलग मैटर करता है कि अगर सेम स्पेसिफिकेशन अगर आप असेंबल्ड करते हैं तो आपको इससे सस्ता पड़ सकता है, लेकिन अगर ब्रांडेड चाहिए तो आपको इतना खर्चा करना पड़ेगा। एचपी जैसा ब्रांड आपको मिल रहा है और इतने सारे स्पेसिफिकेशंस आपको मिल रहे हैं, बहुत ही खूबसूरत मॉडल ये आपको मिल सकता है। नेक्स्ट की अगर हम बात करें तो मॉडल वाइज यही है, ट्वेल्थ जनरेशन आई थ्री का ट्वेल्थ जनरेशन प्रोसेसर ही लगा हुआ है। सोलह जीबी के साथ में अगर आपको चाहिए, सोलह जीबी रैम और पाँच सौ बारह जीबी एस एस डी के अगर साथ में चाहिए तो उसका जो प्राइस निकल करके आ रहा है वो है उनतालीस हजार नौ सौ नब्बे। आठ जीबी के साथ में चाहिए तो पिछला वाला मॉडल ले सकते हैं छत्तीस हजार में, और अगर आपको वही मोटी मोटा अगर हम प्राइस की बात करें सोलह जीबी के साथ में चाहिए तो चालीस हजार रुपए में ये आपको मिल जाएगा। उसके बाद सेम वर्क के लिए अगर हम चले लेनोवो के अंदर तो लेनोवो का आइडिया सेंटर 3 डेस्कटॉप आपको मिल जाएगा ट्वेल्थ जनरेशन के साथ में, ये भी है ट्वेल्व वन हंड्रेड, सेम प्रोसेसर लगा हुआ है, सेम वर्किंग के लिए इसके अंदर भी आपको मिलेगा। और आठ जीबी की रैम लगी हुई है, पाँच सौ बारह जीबी की एस एस डी लगी है, विंडोज इलेवन के साथ में ये भी आएगा, एम एस ऑफिस 2021 के साथ में ये भी आने वाला है, और वाईफाई 6 ब्लूटूथ 5.2 के साथ में आएगा। बहुत ही अपग्रेडेड मॉडल ये आपको मिल जाएगा, लेकिन प्राइस थोड़ा सा हाई है। एचपी के साथ में अगर देखेंगे, कंपेयर करेंगे तो इस वक्त जो प्राइस इसका है सैंतीस हजार नौ सौ नब्बे है, लेकिन हमेशा पैंतीस हजार के नीचे रहता है। जब भी ये पैंतीस हजार के नीचे मिले तो उस वक्त आप बाय करें, आपके लिए बहुत अच्छा ये मॉडल हो सकता है। पोर्ट्स की बात करें तो सारे पोर्ट्स इसके अंदर भर भर के मिलते हैं, जितने पोर्ट्स की आपको जरूरत है। जैसे दो इसके अंदर यूएसबी 3.2 जेन 1 का मिलेगा, एक यूएसबी टाइप सी आपको मिलेगा, यानी कि सारी चीजें आपको मिल रही है। डाटा ट्रांसफर के लिए 3 एम्पियर का जो चार्जिंग करंट आउट करेगा जो टाइप सी इसका है, इसीलिए फास्ट चार्जिंग को भी सपोर्ट कर रहा है। एक जो है हेडफोन माइक के लिए कॉम्बो जैक देखने को मिल जाता है सामने, साथ में रियर में जो है दो आपको यूएसबी 2.0 मिल रहा है, दो यूएसबी 3.2 जेन 1 का मिल रहा है, वीजीए पोर्ट मिल रहा है, एचडीएमआई 1.4 मिल रहा है, आरजे फोर्टी फाइव मिल रहा है। ये सारी चीजें जो है इसके अंदर आपको अवेलेबल हैं, कुछ भी सोचने की जरूरत नहीं है। कीबोर्ड एंड माउस वायर्ड इसके साथ में आएगा, जो कि एक अच्छा सा एक पैकेज बन करके आपको मिलता है। आप इसको बिल्कुल भी बाय कर सकते हैं। इसी मॉडल के अंदर अगर हम नेक्स्ट की बात करें तो सोलह जीबी के साथ में बाकी सारी चीजें वही हैं, सोलह जीबी रैम के साथ में पाँच सौ बारह जीबी एस एस डी है, बाकी सब कुछ बिल्कुल एग्जैक्टली वही है, तो पड़ेगा बयालीस हजार नौ सौ नब्बे। इसका प्राइस बहुत अच्छा है। फिलहाल इस वक्त दोनों का प्राइस अगर ऐसा रहता है तो आपको ये वाला मॉडल लेना काफी बेहतर हो सकता है। तो इस तरीके से दोस्तों pre built pc थे जो इस वक्त भी मार्केट में बहुत चल रहा है, लोग बहुत ही ज्यादा पसंद कर रहे हैं। तो pre built pc में अगर आपको चाहिए तो इनमें से जो भी आपके बजट में आ रहा है वो आप बाय कर सकते हैं। बाकी दोस्तों वीडियो इन्फॉर्मेशन आपको कैसा लगा प्लीज आप कमेंट में जरूर बताएं। इसी प्रकार की तमाम वीडियोस को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, चैनल के साथ बने रहें, क्योंकि इस टाइप की तमाम वीडियोस मैं लेकर के आता रहता हूं। मैं मिलता हूं नेक्स्ट किसी अच्छी इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ में। पूरी वीडियो देखने के लिए, चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए आप सभी का बहुत बहुत दिल से धन्यवाद करता हूं। आपका दिन शुभ हो।